आज के इस वीडियो में हम देखेंगे प्रसिद्ध पुस्तकें, Famous books से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें मैंने 40 प्रश्न लिए हैं जो आपके आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो का जो PDF लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये इस वीडियो का पार्ट वन है और पार्ट टू भी आएगा जिसमें 40 क्वेश्चंस होंगे। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। Let's start the video. तो अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, गुड अर्थ पुस्तक के लेखक हैं। तो जो गुड अर्थ है उसके पुस्तक के लेखक कौन है? तो पर्ल एस यक जो है गुड अर्थ के पुस्तक के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Pearl S Buck. Question number दो, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक हैं। तो जो डिस्कवरी ऑफ इंडिया है उसके पुस्तक के लेखक कौन है? तो जवाहरलाल नेहरू है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Jawaharlal Nehru. Question number तीन, मदर नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो मदर नामक पुस्तक के जो लेखक हैं वो कौन है? तो मैक्सिम गोर्की जो है मदर नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Maxim Gorky. Question number चार, अनहैप्पी इंडिया के लेखक हैं। तो अनहैप्पी इंडिया के जो लेखक हैं वो कौन है? तो लाला लाजपत राय जो है अनहैप्पी इंडिया के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, Lala Lajpat Rai. Question number पांच, इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो जो इंडिया डिवाइडेड है इस पुस्तक को जो है किसने लिखा है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, doctor Rajendra Prasad. Question number छह, लाइफ डिवाइन। तो लाइफ डिवाइन जो है किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो अरविंद घोष की जो है प्रसिद्ध रचना है लाइफ डिवाइन। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, Arvind Ghosh. Question number सात, गाइड पुस्तक के लेखक हैं। तो गाइड पुस्तक के जो लेखक है वो कौन है? तो आर के नारायण जो है गाइड पुस्तक के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, R K Narayan. Question number आठ, महात्मा गांधी की आत्मकथा क्या नाम है? तो महात्मा गांधी की आत्मकथा का जो नाम है वो क्या है? तो माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, my experiment with truth. Question number नौ, हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखी है? तो जो हिंद स्वराज पुस्तक है वो किसने लिखी है? तो महात्मा गांधी ने जो है हिंद स्वराज पुस्तक लिखी है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, Mahatma Gandhi. Question number दस, यशोधरा किसकी रचना है? तो जो यशोधरा है ये किसकी रचना है? तो मैथिली शरण गुप्त की जो है रचना है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Maithili Sharan. Question number ग्यारह, प्रसिद्ध पुस्तक आनंद मठ के रचयिता कौन है? तो जो प्रसिद्ध पुस्तक है आनंद मठ उसके रचयिता कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जो है आनंद मठ के रचयिता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Bankim Chandra Chatterjee. Question number बारह, गुले नगमा पुस्तक के लेखक हैं। तो गुले नगमा की जो पुस्तक के लेखक है वो कौन है? तो फिराक गोरखपुरी जो है गुले नगमा पुस्तक के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, फिराक गोरखपुरी।
क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत दुर्दशा नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो भारत दुर्दशा नामक जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Bharatendu Harishchandra. Question number चौदह, सिखों के पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किया। तो सिखों के जो पवित्र ग्रंथ है गुरु ग्रंथ साहिब को जो है किसने संकलन किया? तो गुरु अर्जुन देव ने किया है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Guru Arjan Dev. Question number पंद्रह, सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? तो जो सत्यार्थ प्रकाश है वो किसकी रचना है? तो दयानंद सरस्वती की रचना है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Dayanand Saraswati. Question number सोलह, गीता रहस्य किसकी रचना है? तो जो गीता रहस्य है ये किसकी रचना है? तो बाल गंगाधर तिलक की जो है गीता रहस्य रचना है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, Bal Gangadhar Tilak. Question number सत्रह, उन्नीस सौ तेरह में रविंद्रनाथ टैगोर को किस पुस्तक के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर को जो है किस पुस्तक के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ तेरह में? तो उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए सम्मानित किया गया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, गीतांजलि। क्वेश्चन नंबर अठारह, आग का दरिया पुस्तक की लेखिका है। तो आग के दरिया का जो पुस्तक की लेखिका है वो कौन है? तो कुलन हैदर है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Kulan Haider. Question number उन्नीस, कामायनी किसकी कृति है? तो जो कामायनी पुस्तक है ये किसकी कृति है? तो जयशंकर प्रसाद की कृति है। तो आंसर क्या यहाँ पे? D, Jaishankar Prasad. Question number बीस, मधुशाला किसकी कृति है? तो जो मधुशाला है ये किसकी कृति है? तो हरिवंश राय बच्चन की जो है मधुशाला कृति है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Harivansh Rai Bachchan. Question number इक्कीस, साकेत किसकी रचना है? तो जो साकेत है वो किसकी रचना है? तो मैथिली शरण गुप्त की जो है साकेत रचना है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Maithili Sharan Gupt. Question number बाईस, नील दर्पण नाटक संबंधित है। तो जो नील दर्पण नाटक है वो किससे संबंधित है? तो नील विद्रोह से संबंधित है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, नील विद्रोह से। क्वेश्चन नंबर तेईस, अंधा युग के लेखक कौन है? तो अंधा युग के जो लेखक है वो कौन है? तो धर्मवीर भारती जो है अंधा युग के लेखक हैं। तो आंसर क्या है यहाँ पे? C, Dharmveer Bharti. Question number चौबीस, अकबरनामा किसने लिखा था? तो जो अकबरनामा है ये किसने लिखा था? तो अबुल फजल ने जो है अकबरनामा को लिखा था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Abul Fazal. Question number पच्चीस, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के जो रचयिता है वो कौन है? तो जयदेव जो है गीत गोविंद के रचयिता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Jaydev. Question number छब्बीस, भारत भारती के लेखक हैं। तो भारत भारती के जो लेखक है वो कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त जो है भारत भारती के लेखक है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Maithili Sharan Gupt. Question number सत्ताईस, अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? तो जो अष्टाध्यायी है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो पाणिनि द्वारा लिखी गई है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, पाणिनि द्वारा।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, विंग्स ऑफ फायर का लेखक कौन है? तो विंग्स ऑफ फायर के जो लेखक है वो कौन है? तो एपीजे अब्दुल कलाम जो है विंग्स ऑफ फायर के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, APJ Abdul Kalam. Question number उनतीस, पंचतंत्र की कथाओं का संकलन किसने किया? तो पंचतंत्र की जो कथाएं हैं उनका जो संकलन है वो किसने किया था? तो विष्णु शर्मा ने किया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Vishnu Sharma. Question number तीस, शाहनामा के रचनाकार हैं। तो शाहनामा की जो रचनाकार है वो कौन है? तो फिरदौसी जो है शाहनामा के रचनाकार है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, फिरदौसी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, नाट्य शास्त्र के रचयिता कौन थे? तो जो नाट्य शास्त्र है उसके रचयिता कौन है? तो भरत मुनि जो है नाट्य शास्त्र के रचयिता थे। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, भरत मुनि। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ है। तो इनमें से कौन सा ग्रंथ है जो जयदेव द्वारा लिखित है? तो गीत गोविंद जो है जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, गीत गोविंद। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, रघुवंश महाकाव्य के रचनाकार हैं। तो रघुवंश महाकाव्य के जो रचनाकार है वो कौन है? तो कालिदास हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, कालिदास। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो अर्थशास्त्र पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो चाणक्य जो है अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, चाणक्य। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, हर्षचरित के लेखक कौन थे? तो जो हर्षचरित है उसके लेखक कौन है? तो बाणभट्ट जो है हर्षचरित के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी, बाणभट्ट। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, अष्टाध्यायी निम्नलिखित में से किसकी रचना है? तो जो अष्टाध्यायी है ये निम्नलिखित में से किसकी रचना है? तो पाणिनि द्वारा लिखित रचना है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, पाणिनि। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, चरक संहिता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो चरक संहिता है वो इनमें से किससे संबंधित है? तो चिकित्सा से संबंधित है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी, चिकित्सा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, बीजक निम्नलिखित में से किसकी कृति है? तो जो बीजक है ये निम्नलिखित में से किसकी कृति है? तो कबीरदास की है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी, कबीरदास। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, पद्मावती कथा के लेखक हैं। तो पद्मावती कथा के जो लेखक हैं वो कौन है? तो जायसी जो है पद्मावत कथा के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, जायसी। क्वेश्चन नंबर चालीस, हुमायूं नामा का लेखक कौन था या थी? तो जो हुमायूं नामा है उसके लेखक कौन थे? तो गुलबदन बेगम जो है हुमायूं नामा की लेखक थी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, गुलबदन बेगम।